चांदी पेंशन योजना पर सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे न्यूज़ यूट्यूब चैनल पर। एक बार फिर आज है बड़ी अपडेट के साथ हमारे जितने भी कर्मचारी हैं, पेंशन भोगी है, उनके लिए दोस्तों बड़ी खबर लेकर सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला है, जिससे हमारे काफ़ी जो कर्मचारी हैं वे खुश नज़र आ रहे हैं, जो काफ़ी टाइम से लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे अपनी मांग को लेकर। तो उस पर जो हमारे कर्मचारी के लिए क्या कुछ फैसला आया सुप्रीम कोर्ट की ओर से, सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अपनी क्या राय दी है, वही सब हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। जो भी न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके। तो दोस्तों, बिना किसी देरी के हम बताते हैं क्या कुछ सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, क्या राय है। दोस्तों, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने जो पेंशन स्कीम को लागू कर दिया था, लंबे समय से जो कर्मचारी इसे बेहाल करने की मांग कर रहे थे। हम आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट कर्मचारी की ओर से दायर इस याचिका पर सुनवाई कर रहा था, जिस फैसला उन्होंने चार नवंबर को सुनाया था। ऐसे में दोस्तों, इसमें बताया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में क्या कुछ कहा है। शुक्रवार को वर्ष 2014 की जो कर्मचारी पेंशन संशोधन योजना की वैधता को बरकरार रखने का फैसला सुनाया है। हालांकि अदालत ने जो पेंशन कोष में शामिल होने के लिए पंद्रह हजार रुपये मासिक वेतन की सीमा को रद्द कर दिया गया है। वर्ष 2014 के जो संशोधन ने अधिकतम पेंशन योग्य वेतन यानी कि जो मूल वेतन और महंगाई भत्ता मिलाकर की जो सीमा है दोस्तों, वो पंद्रह हजार रुपये प्रति माह तय की गई थी। संशोधन से पहले अधिकतम पेंशन योजना वेतन पैंसठ सौ रुपये प्रति माह था। अगर बात करें 2014 के जो फैसले को पीठ ने रद्द किया था, उस पर क्या कुछ आई है। इसमें प्रधान न्यायमूर्ति यू यू ललित और न्यायमूर्ति अनिरुद्ध बोस और न्यायमूर्ति सुधांशु धूलिया की पीठ ने कहा कि जिन कर्मचारियों ने पेंशन योजना में शामिल होने के विकल्प का इस्तेमाल नहीं किया था, उन्हें छह महीने के भीतर ऐसा करना होगा। पीठ ने यह भी कहा कि दोस्तों, पात्र जो कर्मचारी अंतिम तारीख तक इस योजना में शामिल नहीं हो सके, उन्हें एक अतिरिक्त मौका दिया जाना चाहिए, क्योंकि केरल, राजस्थान और दिल्ली उच्च न्यायालय द्वारा जो पारित फैसले में इस मुद्दे पर स्पष्टता का अभाव था। पीठ ने 2014 की योजना में इस शर्त को अमान्य करार दिया था और क्योंकि जो कर्मचारी को पंद्रह हजार रुपये से अधिक वेतन पर एक पॉइंट एक छः परसेंट का अतिरिक्त योगदान देना होगा। हालांकि अदालत ने फैसले कहा है कि जो इस फैसले से जो इस हिस्से को छह महीने के लिए निलंबित रखा गया ताकि जो अधिकारी कोष एकत्रित कर सके। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन और केंद्र के केरल, राजस्थान, दिल्ली के उच्च न्यायालय ने उस फैसले को चुनौती दी थी, जिसमें 2014 की जो योजना को रद्द कर दिया गया था। दोस्तों, ये थी आज की मैं लेटेस्ट अपडेट। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें, सब्सक्राइब करें। तो मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, जय जवान, जय किसान।